आज हम जानेंगे chalukya vansh के बारे में। chalukya vansh की मुख्यतः तीन शाखाएँ थी, वातापी के चालुक्य, वेंगी के चालुक्य और कल्याणी के चालुक्य। इसकी जो मूल शाखा थी वो थी वातापी के चालुक्य। इसकी स्थापना पुलकेशिन प्रथम ने की थी। इससे पहले भी दो शासक और थे जिनका नाम था जयसिंह और रणाक, लेकिन ये स्वतंत्र शासक नहीं थे बल्कि कादम्बों के अधीन सामंत थे। इस वंश के उत्तर में हर्षवर्धन और दक्षिण में पल्लव वंश था। इसने दोनों ही राज्यों से सामना किया और अपनी सत्ता को स्थापित किया। पुलकेशिन प्रथम ने रण विक्रम, श्री पृथ्वी वल्लभ और सत्याश्रय आदि उपाधियों को धारण किया था। इसके दो पुत्र थे, कीर्तिवर्मन और मंगलेश। अपने पिता पुलकेशिन प्रथम की मृत्यु के बाद कीर्तिवर्मन गद्दी पर बैठा। सत्ता हाथ में आते ही इसने अपने आसपास के राज्यों को जीतकर अपनी स्वाधीनता स्वीकार करवाना शुरू कर दिया। इसने बादामी के गुहा मंदिर का भी निर्माण शुरू करवाया। कीर्तिवर्मन के बाद गद्दी पर बैठा मंगलेश। अपने भाई की मृत्यु के बाद इसने भी अपने भाई की भांति ही आसपास के राज्यों को जीतकर उनको अपनी स्वाधीनता स्वीकार करवाना शुरू रखा और वो उनको स्वाधीनता स्वीकार करवाने के बाद अपने राज्य में मिला लेता था। रवि कीर्ति राज्यों को स्वाधीनता स्वीकार करवाने के बाद छोड़ देता था, लेकिन मंगलेश उनको अपने राज्य में, अपने साम्राज्य में मिला लेता था। रवि कीर्ति का पुत्र था पुलकेशिन द्वितीय। इसने अपने चाचा मंगलेश की हत्या कर दी और स्वयं गद्दी पर बैठ गया। इसने परम भट्टारक, महाराजाधिराज, सत्याश्रय और श्री पृथ्वी बल्लभ आदि उपाधियों को धारण किया था। इसका राजकवि था रवि कीर्ति, जिसने ऐहोल प्रशस्ति की रचना की है। जिस समय पुलकेशिन द्वितीय शासन शासक बना, उस समय विंध्याचल पर्वत के दक्षिण में chalukya vansh का एक विशाल राज्य स्थापित हो चुका था। शासन को सुगमता, शासन की सुगमता के लिए इसने अपने राज्य को दो भागों में बांटा। एक भाग पर इसने स्वयं राज्य किया और दूसरे भाग को इसने अपने भाई विष्णुवर्धन को सौंप दिया और ये कहलाए वेंगी के चालुक्य। पुलकेशिन प्रथम का पुत्र था विक्रमादित्य प्रथम। जिस समय ये गद्दी पर बैठा उस समय सत्ता के लिए विवाद चलते रहे। इसने अपने छोटे भाई जय सिंह को लाट का गवर्नर बना दिया और ये कहलाए दक्षिण के चालुक्य। विक्रमादित्य का पुत्र था विनयादित्य। इसका उत्तराधिकारी बना विनयादित्य। जिस समय विनयादित्य शासक बना उस समय भी चालुक्य और पल्लवों का युद्ध चलता रहा, संघर्ष उनमें होता रहा। अपने विजय अभियान के दौरान एक युद्ध में विनयादित्य की हत्या हो गई। इसका उत्तराधिकारी था विजयादित्य। विजयादित्य ने परमेश्वर वर्मन द्वितीय को हराकर उससे कर वसूल किया था।
इसका उत्तराधिकारी था विक्रमादित्य द्वितीय। इसने नंदीवर्धन को पराजित किया और कांची कोट की उपाधि को धारण किया। इसके समय में ही राष्ट्रकूट ने लाट पर अधिकार कर लिया और chalukya vansh को वहाँ से समाप्त कर दिया। विक्रमादित्य द्वितीय का उत्तराधिकारी था कीर्तिवर्मन द्वितीय। कीर्तिवर्मन द्वितीय जब शासक बना, उस समय chalukya vansh एक विशाल साम्राज्य बन चुका था, लेकिन कीर्तिवर्मन द्वितीय एक अयोग्य शासक था। दंती दुर्ग नामक एक राष्ट्रकूट शासक ने, एक राष्ट्रकूट नेता ने उसे परास्त कर दिया और एक नए वंश की नींव रखी। उस वंश का नाम था राष्ट्रकूट वंश। कल्याणी के चालुक्य। कल्याणी के चालुक्यों का उदय राष्ट्रकूट वंश के पतन के बाद उसी स्थान पर हुआ जहां उनका मूल स्थान था, वो था कन्नड़ प्रदेश यानी कि केरल। राष्ट्रकूट वंश के शासक कृष्ण तृतीय के उत्तराधिकारी निर्बल और अयोग्य शासक थे। इस स्थिति का फायदा उठाकर तैलपादित्य ने अपनी सत्ता को वहाँ पे स्थापित कर दिया और मान्यखेत को अपनी राजधानी बनाया। इस वंश का जो सबसे प्रतापी राजा था वो था विक्रमादित्य सिक्स। विल्लड़ और विज्ञानेश्वर इसी के दरबार में रहते थे। मिताक्षरा की रचना की थी विज्ञानेश्वर ने। Thank you.